बाड और आपदा प्रबंधन जम्मू कश्मीर समय समय पर प्राक्रितिक आपदाओं का दंश झेलता आया है कभी यहाँ भूकम्प आता है तो कभी भूस खलन कभी यहाँ के वनों में आग लग जाती है तो कभी शीत लहर के कारण जन जीवन अस्तविस्त हो जाता है यहाँ समय तमय पर बाड की समस्या भी उत्पन होती रहती है चलिए जानते हैं बाड किसे कहते हैं बाड किसे कहते हैं किसी क्षेत्र में जब अत्याधिक पानी जमा हो जाता है या भारी बारिश के कारण नदियों की गती और पानी का स्तर बढ़ जाता है तो इसे बाड कहते हैं किसी भी अन्य आपदा की तुलना में बाड के कारण जान माल का ज्यादा नुकसान होता है विनाशकारी है बाड बाड से जान माल को भी शती होती है संपत्ती, घर, खेत खलिहान, पशुधान आदी सभी को नुकसान पहुचता है जमा की हुई खाने पीने की चीजों के स्टॉक की हानी भी होती है पानी और भूमी भी दूशित होती है बाड में आपदा प्रबंधन और स्थानिय प्रतनिधियों की जिम्मेदारियां बाड आने पर स्थानिय प्रतनिधियों की जिम्मेदारियां बढ़ जाती है इसलिए इस आपदा के बारे में स्थानिय प्रतनिधियों को पता होना चाहिए ध्यान रहे कि बाड के पहले की गई तैयारी होने वाले नुकसान को काफी हर्थ तक कम कर सकती है चलिए आज इस विडियो के माध्यम से हम जानते हैं कि बाड से बचने के उपाए क्या है और एक पंचायत प्रतनिधी होने के नाते बाड आने पर हमारी जिम्मेदारियां क्या क्या है बाड आने से पहले क्या करें बाड संभावित क्षेत्रों में नर्मान पर रोक लगाएं पानी के निकासी का प्रबंध करें नालियों की सफाई समय समय पर करवाएं बाड के पाने को गुसने से रोकने के लिए सीवर टैप्स में चेक वॉल्ब लगवाएं अपने क्षेत्र में बांधों, बीमों तथा फ्लाट वॉल्ब्स के नर्मान की योजना बनाएं रिसाव को रोकने के लिए अपने बेस्मेंट में वॉटर प्रूफिंग कमपाउंड से दीवारों को सील करें बांध की चेतावनी जारी होने पर क्या करें? अफ़ाहों से बचें और उन पर ध्यान ना दें सही खबरों के लिए रेडियो, टेलिविजन और अखबार पर ही भरोसा करें सरकार द्वारा जारी निर्देशों का पालन करें उचे स्थानों की तलाश करें बच्चों, बुड़ों और महलाओं को सबसे पहले उचे स्थान पर भेज़ें बार आने पर क्या करें? बहते पानी में ना चले 6 इंच की गहराई वाले बहते पानी में आप गिर सकते हैं यदि आपको पानी में चलना हो तो वहाँ चले जहां पानी बहना रहा हो अपने आगे जमीन की सतह की मजबूती और पानी के स्थर को जाचने के लिए छड़ी का फ्रयोग करें बार वाले इलाकों में ड्राइविंग ना करें पालतु जानवरों को घर के अंदर या किसी सुरक्षित स्थान पर ले जाएं खाने पीने के स्टॉक को सुरक्षित रखें महत्वपूर्ण दस्तावेजों और मोल्यवान सामानों को सुरक्षित रखें बाद्टब, सिंक और स्टोरिज कंटेनर आदी में साफ पानी भरें बार के कारण अक्सर पानी की सप्लाइब बादत हो जाती है ऐसे में स्टोर किया हुआ पानी काम आ सकता है एलेक्ट्रोनिक चीजों या गैस को बंद कर दें बार के बाद क्या करें यदि आप दूसरों की मदद कर सकते हैं तो जरूर करें बाद के पानी से बचें बाद के पानी के संपर्क में आने पर कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं अगर पावर लाइने टूट कर गिरी हुई हो तो उनसे दूर रहें बिजली कमपनी को रिपोर्ट करें इमार्तों में प्रवेश करते समय अत्याधिक सावधानी बरते, बार से बचने के लिए जहरीले जीवजन्तों वहां मौजूर हो सकते हैं अपने क्षेत्र में जल्द से जल्द सेप्टिक टांक, गज्धे और लीचिरिंग सिस्टम को ठीट करवाएं सार्वजनिक नुकसान का आंकलन करें और उसकी रिपोर्ट अधिकादियों को घेजें अपने क्षेत्र में अवैद रेत खनन, जंगलों की कटाई, नदियों के आसपास की जमीन पर, कबजे आदी पर रोक लगाएं ध्यान रहे कि रेत पानी को स्पंज की तरह सोखने में सहायक है, जंगलों और पेड भी पानी के वेग को कम करते हैं, देखा जाए तो पेड किसी स्पीट ब्रेगर की तरह काम करते हैं और पानी के बहाव को रोकते हैं, इसलिए अपने क्षेत्र में अधिक से अधिक पेड लगाएं क्योंकि आज की तयारी ही कल के संकट को रोकने में सहायक है मदद का हाथ आगे बढ़ाएं प्राकृतिक आपदाओं से ना घबराएं